जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं हूं sanchit saxena. भाई Mahindra ना एक से एक नई अपडेट देता है, लेकिन महिंद्रा थार में ना इस बार जो Mahindra ने अपडेट दिया ना भाई, मतलब ये तो लिटरली एक इतना बड़ा सरप्राइज है ना जितने भी थार के फैन है सबके लिए। भाई ये जो गाड़ी है इसके अंदर एक नया अपडेट आया है। आप देखो यहाँ पे फोर बाय फोर का हमें कहीं पे बेस नजर नहीं आ रहा। तो ये जो महिंद्रा थार है इसके पोर्टफोलियो में ना एक नया वेरिएंट Mahindra ने एक एड ऑन करा है, जो कि है Mahindra Thar rear wheel drive. यहाँ पे फोर बाय फोर हटा दिया गया है कंप्लीटली। इसका एक रीजन है यार, देखो महिंद्रा थार हर किसी की ना मतलब एक फेवरेट व्हीकल है, हर कोई बंदा इसे लेना चाहता है। बट बात ये होती है कि लोगों की फेवरेट व्हीकल इसलिए क्योंकि इसका डोमिनेंस स्टांस है, ठीक। हमें फोर बाय फोर नहीं चलानी भाई, पब्लिक को फोर बाय फोर नहीं चाहिए, सिटी में गाड़ी चलानी है, तो भाई वो बंदा क्या करेगा फोर बाय फोर लेके। फोर बाय फोर गाड़ी भी लेगा तो जो बंदे अफोर्ड कर पा रहे हैं वो बंदे ले रहे हैं, प्लस गाड़ी भी बहुत एक्सपेंसिव है क्योंकि फोर बाय फोर उसमें कंप्लीट सिस्टम है। तो ऐसे लोगों के लिए ना, जो लोग भाई फोर बाय फोर लेना ही नहीं चाहते थे, जिनका यूज ही नहीं था, उनके लिए भाई ये अपडेट ना बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेटिव होने वाली है। Mahindra ने क्या करा है, ये गाड़ी यहाँ पे फोर बाय टू में निकाली है, प्लस इंजन भी इसका छोटा कर दिया है। तो X U V three double O में जो हमें वन पॉइंट फाइव लीटर का डी वन फाइव इंजन देखने को मिलता था ना, वही इंजन भाई अब इसमें महिंद्रा थार में यूज हो रहा है इस वेरिएंट पे, जिसका पावर है टेंटेटिवली एक सौ पंद्रह पी एस का इसका पावर रहेगा और साथ ही साथ तीन सौ न्यूटन का हमें टॉर्क मिलने वाला है। भाई इंजन को छोटा करा है तो गाड़ी का वेट भी कम हुआ है, इससे फायदा क्या हुआ, गाड़ी में एनवीएच भी कम हो जाएगा और गाड़ी काफी साइलेंट है, रिफाइन है और माइलेज भी अच्छी देगी। भाई बाकी सब कुछ गाड़ी के अंदर सेम है, आप जैसा देख पा रहे हो ना, बिल्कुल फिट एंड फिनिश बिल्कुल सेम है, गाड़ी के अंदर कोई ऐसा चेंज नहीं है। बस यहाँ पे फोर बाय फोर नहीं है, इंजन को रिप्लेस करके पंद्रह सौ सीसी के इंजन में रखा गया है। प्लस आप यहाँ पे अंदर देखो तो अंदर यहाँ पे ना हमें ऑटो स्टार्ट स्टॉप का ये यहाँ पे हमें स्विच देखने को मिल रहा है जो एड ऑन किया गया है। इसके साथ ना ये भाई सेंटर कंसोल आप देखो, यहाँ पे लॉक अनलॉक का विंडो का बटन दे दिया गया है। प्लस ये बाकी सेटअप सब सेम है, जहाँ पे फोर बाय फोर हुआ करता था ना उसकी जगह पे इन्होंने <clears throat> यहाँ पे कैविटी दे दिया। आप ये पार्ट देखो भाई, ये फोर बाय फोर यहाँ होता था, अब यहाँ पे एक कैविटी दे दी है। कुछ इस तरीके से भाई स्पेस का यूटिलाइजेशन Mahindra ने किया है। बाकी कंप्लीट आप भाई गाड़ी देखो बिल्कुल सेम है, अंदर से वही फिट एंड फिनिश है। प्लस भाई ये जो कार है ना महिंद्रा थार, जो रियर व्हील ड्राइव ये जो गाड़ी आई है, ये डेफिनेटली ना यहाँ पे मारुति की जिम्नी की राइवल बनने वाली है। तो मारुति की जिम्नी जो आ रही थी गाड़ी, वैसे तो भाई थ्री डोर में बाहर आती है इंडिया के अंदर, ये लोग फाइव डोर में ये गाड़ी को प्लानिंग कर रहे थे, लेकिन भाई यहाँ पे महिंद्रा थार ने अपनी रियर व्हील ड्राइव ये गाड़ी निकाली है। बाकी सब कुछ आप देखो भाई पीछे से बिल्कुल सब सेम है, टायर सेक्शन सेम है, सारी चीजें सारी की सारी सेम है। अब भाई हम लोग ना यहाँ पे ये भी बात कर रहे थे थार को लेके कि भाई थार जो आएगी वो फाइव डोर पे आएगी। Mahindra ने ना यहाँ पे क्या किया है, थार फाइव डोर डेफिनेटली भाई आएगी, फोर्स गोरखा भी फाइव डोर में आएगी। ये सारे का सारा आपने यहाँ पे स्पाई शॉट्स देखे होंगे गाड़ियों के।
इसके साथ साथ ना Mahindra ने यहाँ पे क्या किया भाई, सेम गाड़ी के लुक के साथ में सेम भाई बिल्ड क्वालिटी सेम स्ट्रक्चर के साथ में बस एक इंजन को थोड़ा छोटा किया है, प्लस फोर बाई टू का ऑप्शन दिया है। इससे फायदा क्या होगा, अब ये गाड़ी ना सिर्फ फोर बाई टू पे रियर व्हील ड्राइव पे रहेगी तो भाई कॉस्ट कम होगी। मेजरली भाई हमारे देश का मार्केट है price sensitive market, totally depend करता है गाड़ी की कॉस्ट पे कि भाई ये गाड़ी की कॉस्ट अब कितनी आने वाली है। यही एक मेजर बात है। और धीरे धीरे ना भाई ये अभी थार जो आई है रियर व्हील ड्राइव, इसके साथ साथ आप देखो जब ये फाइव डोर पे आएगी ना तो भी भाई ये हिट प्रोडक्ट होने वाला है। टोटली गाड़ी का डिपेंड है प्राइस। अब एक बार ना मैं आपको गाड़ी का डीएफ टैंक दिखाता हूँ। ये देखो कुछ डीएफ टैंक है, इसी तरीके से ना गाड़ी का डीएफ टैंक है जैसे पहले आता था। तो 20 लीटर का हमें डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड का हमें यहाँ पे टैंक देखने को मिल रहा है। तो यही है भाई चीज। बाकी आप अंदर से देखो भाई सब कुछ सेम है गाड़ी के अंदर, आप जैसा देख पा रहे हो। और आपको ना ये गाड़ी का मैं ओनर्स मैनुअल दिखा रहा हूँ भाई, ये ओनर्स मैनुअल देखो, यहाँ पे आप नजर मारो, देख रहे हो डीजल पेट्रोल में 2000 सीसी का पेट्रोल इंजन है, 1500 सीसी का यहाँ पे डीजल इंजन है। अब मेरे को ये लग रहा है वो जो वो 2200 सीसी का एमहॉक इंजन इनका यहाँ पे आ रहा है ना डीजल के पोर्टफोलियो में, वो हो सकता है शायद आने वाले टाइम में डिसकंटिन्यू कर दें। ये देखो आपके सामने ओनर्स मैनुअल है। पावर इसकी 82.7 किलोवाट है और टॉर्क 300 न्यूटन का टॉर्क है भाई, ये है। अब बाकी तो देखते हैं कि क्या रहता है। बाकी 20 लीटर का ये डीएफ का टैंक है जैसा मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। So that's all for my side, thank you so much for watching. आप लोगों का क्या ओपिनियन है मेरे को बताओ। ये हो सकता है मे बी ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी में ये गाड़ी को लॉन्च किया जाए। पहले देखा जाता है कि भाई जिमी का प्राइस कितना आता है, Mahindra पहले इस चीज़ को भाई देख ले कि जिमी जो ऑटो एक्सपो में यहाँ लॉन्च कर रहे हैं ना उसका कितना प्राइस आएगा, उसी के बाद में इस गाड़ी का फर्दर आगे प्राइस डिसाइड किया जाएगा। आपको क्या लगता है गाड़ी का कितना प्राइस होगा मेरे को Comments में बताओ। That's all for my side, thank you so much. मैं हूं sanchit saxena, जय हिंद।